हेलो दोस्तों नमस्कार वेल्कम टू दिस अमेजिंग प्लेटफॉर्म टॉप 10 क्लासेज तो डियर श्टुडेंट आज की वीडियो में हम लोग जो है कच्छा दस्की मैथ की क्लास स्टार्ट करने वाले हैं प्यारे बच्चो आज कच्छा दस्की मैथ की सबसे पहला चैप् टॉपिक को पढ़ने हैं हर एक टॉपिक को क्लियर करते चलेंगे प्यारे बच्चो क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा और दोस्तों के साथ से यर कर दीजेगा प्यारे बच्चो आपको इस चैनल पर हर एक क् फीस इसकी नहीं ले जाएगी चाहे जो हो जाए पूरा कुर्स आपको किराया जाएगा समय से पहले प्यारे बच्छों तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं सबसे पहली बात आपके चैप्टर का क्या नाम है वास्तुएक संख्याएं क्या नाम है वास्तुएक संख्याएं वास्तुिक संखिया हैं जिसकी English होती है Real Numbers क्या होति है रूह जाते हैं जानते हैं संख्या क्या होती है संख्या संख्या की सहायता से हम लोग आकड़ों को ग्यात कर सकते हैं किसी भी आकड़ों को गिन सकते हैं अगर संख्या न रही होती तो आज हम लोग बता ये नहीं बता सकते थे कि ये दो मारकर हैं यानि गिनने वाली किसी भी आकड़ों को गिनना किसी भी आकड को बटाओ यह कितनी अगलिया इंसे संख्या के माध्यम से अंगलियों को गिना आकडा है तो कि संख्या के माध्यम से आकडों को ग्यात किया जा सकता है आकडों को प्राप्त किया जा सकता है प्यारे बच्चो तो संख्या जान गए होंगे कि वह माध्यम जिनके सहायता से हम लोग आकडों को प्राप्त करते हैं वह हमारी क्या कालाती है संख्या कालाती है संख्या कितने प्रकार होते कई प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों और यहां के ओल आपको पहले चैप्टर में वास्तिक संख्याओं के बारे में अध्यन करना है वास्तिक संख्या क्या होती है बाकी और सभी संख्याओं के बारे में हम चर्चा यहां आज के क्लास में नहीं करेंगे पर आपको अगर जानना है कि इनके भाग क्या है या इनके बारे में डिटेल से जानकाई लेना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं तो उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी और नहीं तो कच्छा नौ की प्लेइलिस्ट में आप जाके देखेंगे सौरभ सर के डिटेल से संख्या के बारे में बताया गया है आप वहां से जाकर उसे जरूर देख सकते हैं प्यारे वैच्छो आपको उस वीडियो का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा प्यारे वैच्छो तो चलिए आप चर्चा करते हैं वास्तविक संख्याएं क्या होती है रियल नंबर क्या होती है वह संख्याएं होती है जिनको हम लोग गिंते हैं एक से ले के जितनी संख्याएं गिंते हैं एक दो तीन चार पांच साथ आट नौ दस यारह बारह तेरह जितनी गिंती होती हैं जितने गिनने वाली संख्याएं होती हैं वह सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं वास्तिक संख्याएं कहलाती हैं इसे हम लोग आर से बैद करते हैं किसे बैद करते हैं प्यारे बैद करते हैं तो हमने क्या बता है वास्तिक संख्याएं क्या कहलाती हैं तो प्या पहले चैप्टर में क्यों दो टॉपिक अध्यान करेंगे एक होता है यूकुलिड विभाजन प्रमेइका और एक होता है यूकुलिड विभाजन अल्गोरिथम दोनों टॉपिक क्लियर कर लेंगे तब चैप्टर पे चलेंगे और तब चैप्टर को आसान सब्दों में लगा बाते चलेंगे आप खुद लगाओगे हम नहीं लगाएंगे उसे आप खुद लगाओगी प्यारी बच्छो आईए तो यूकलिड विभाजन इस चैप्टर में आपको दो टॉपिक पढ़ना है सबसे पहला टॉपिक यूकलिड विभाजन प्रमेई का यूकलिड विभाजन यूकलिड विभाजन इलगोरिथम तो ये यूकलिड विभाजन इलगोरिथम हो गया यानि आपको दो चीजोोग पढ़ना है एक होता है यूकुलिट व्भाजन प्रमी का एक आपको पढ़ना यूकुलिट व्भाजन एल्गोरिथम क्या हमने बता है दो टॉपिक पे क्लियर करना है एक यूकुलिट व्भाजन प्रमी का एक यूकुलिट व्भाजन एल्गोरिथम प्यारे बैच्चों इन्हें सब को जानते हैं आ तो आपको यह बात जरूर्त पता होना चीह कि जो यह एक आया है वह आपका सेशफल होता है क्या होता है सेशफल और जो ये पांच ये जो दो आया है ये आपका क्या है भाग फल ये क्या है भाग फल और ये ये जो दो है ये क्या है भाजक है क्या है भाजक या नि भाग जिससे आप भाग दे रहे हैं और ये आपका क्या है जिसमें भाग दिया जाता हो आपका क्या कहलाता है भाजी कहलाता है तो प्यारे बच्चो एक बार फिर से क्लियर किजिएगा ये जिससे भाग दिया जाता हो भाजक होता है जिसमें भाग देते हो भाजी होता है जो आपका भाग देनी के ब लिखा जा सकता है दो गूरें दो दो दुटर दो दुं़ी चार है और जो यह sisters फल एक है तो 5 ओं मोग सकते बास समझाई इस 5 को लोग इस रूप में मिर्ट सकते हैं दो गूरें 2 plus is तो अगर इसी को हम फार्मूले के रूपमें लाएं तो ये 5 आपका क्या है रहाँ जीघे गाँ क्या है के अगला दो क्या है वागफल सेजप़ तो प्यारे वच्चों यही आपका क्या है यूकलिड विभाजन एलगोरिथम है अभी इसी रूप में यूकलिड विभाजन एलगोरिथम आएगा हम लोग इसको रटेंगे नहीं समझेंगे अपने सब्दों में समझेंगे हमने क्या बता है प्यारे बच्चो यूकलिड वाजन एलगोरिथम क्या होता है भाज जी बराबर भाजक गुड़े भाग फल प्लस सेस फल कैसे हमने देखा ऐसे एका की जांपल अगर आप और देखना चाहते हैं तो बेहिचक देख सकते हैं क्या देख सकते हैं जैसे आपने तीन से किसमे भाग दे दिया साथ में तो तीन दूनी साथ में से छगटा है एक तो ये जो तीन है ये तीन आपका क्या कलाएगा भाजक कलाएगा ये तीन आपका क्या कलाएगा भाजक तो आपने फार्मूला पड़ा है भाज जी तो भाज जी क्या है आपका यहाँ साथ है भाज जी क्या है तीन है औह भाग फल कौन है दो है औह प्लस सेश फल कौन है यहां एक है आप देख सकते हैं तीन दूनी छ एक साथ यही यूकलीड भाजन इल्गोरिफम को दर्साता है तो आईए हम मानते हैं माना यहां जो आपका पांच और जो दो लेके चले थे वो मानते है माना a और b कोई दो धनात्मक पुढांक संख्या है चलिए जहां 5 है और जहां 2 है उन में से कोई दो संख्याएं मान लेते हैं मानआ ए और b दो धनात्मक पुडांक संख्याएं हैं मानते हैं एकलिट भाजन एलगर्फम मारा दो धनातमक पुडांक एव बी है ठिक एव बी है जिन को या हम कह सकते हैं जिन में से ये इन दोनों में से कोई एक बड़ा हो जाए तो जिने में सम मानते हैं यदी यदी जो B है वो क्या हो A से बड़ा हो यदी B जो है A से क्या हो बड़ा हो यदी B A से क्या हो बड़ा हो यह बात क्लियर किजिए यानि हम यहां मान के चल रहे हैं यदि B जो है A से बड़ा हो तो जो बड़ा होगा उसी में भाग दिया जाएगा प्यारे बच्छों तो ध्यान से समझेगा अब B को A से भाग देने पर अब जो वहाँ दो दुनी चार लेके जाते थे कितनी बाल ठेके गए क्यों बाल लेके गयो ध्यान से समझेगा तो जो सेसफल बचता है एक बचा था यहां एक बचा ता वह सेसफल आपका आगया कोई A यानि कोई सेसफल क्या आगया आपका यहां A Now bu ऑल यहां अगया ध्यान से समझेगा अब यूह जो यूकुलिद विभाजन प्रमेइका क्या आया हमने फिर से एक बार आपको बताना चाहरे है माना दो धनात्मक पुरांग ए और बी है क्या है ए और बी है जिनमें से बी बड़ा है एसे बी बड़ा है एसे तो एक बी में एसे भाग दिये बी में एसे भाग दिये कितनी बार गया क्यों बार गया और सेस्पल आया आर तो यूकलिड विभाजन प्रमेइका यूकलिड विभाजन प्रमेइका चलिये तैयार करते हैं पार्मूले पर आओ यूकलिड भाजन प्रेमिक आपक़ क्या कहता है भाज भाजक भाजक कोन है थै कौन है और भाज़ कोन है क्यू है भाग फल कौन है क्यूं है और सेश फल कितना है आर है तो यूकलिड विभाजन प्रमे क्या क्या तयार हो गया बी बराबर एक्यू प्लस आर यदि ए बड़ा होता बी से तब यदि ए बड़ा होता बी से तो दूसरी इस्टिती समझ लेते हैं यदि A बढ़ा हो B से तब A में हम B से भाग देंगे तब A को B से भाग देने पर आज़े ये भी उकलिट व्यागन प्रमे क्या है ये भी है तो अब देखी किसमें कौन बढ़ा है A बढ़ा है तो A में B से भाग देंगे तो A में B से भाग दिये तो कितनी बार गया क्यों बार गया सेसफल क्या आगया आपका आ रहा गया कुछ भी यहां आया हो सेसफल क्या आया आपका आ रहा है तो यूकलिड भाजन प्रमेई का यहां क्या तयार हो जाएगी यहां क्या तयार होगी यूकलिड भिभाजन प्रमेई का यूकलिड भागफल भाजक कौन है बी है और भागफल क्या है क्यू है तो आप इस रूप में भी यूकलिट भाजन प्रमिका लिख सकते हैं चाहे आप इसको समझ लेजिए चाहे इसको समझ लेजिएगा तो बाते कहां से आई जो हम लोग पुराने बच्पनों में छोटे-छोटे जब ए और बी हो यदि दो धनात्मक प्रांक ए और बी हो ए और बी का कोई भी मान ओ सकता 2,3,4,5,67,8, जो भी कुछ भी हो तो माना दो धनात्मक प्रांक ए और बी हैं जिसमें से हम मानते हैं पहली स्द dies में मानें कि बढ़ा है A से यानि B का मान बढ़ा है A से अब जब B अधात A से हमने भाग दिया, तो भाग फल क्यू आया, सेस्फल आ रहाए, तो यूकुलिट भाजन प्रमी क्या क्या हो गई, B बबर A Q प्लस आर, कहां से भाजक गुड़े भाग फल प्लस सेस्फल, तो प्यारे बच्चों अगली स्थी में क्या कर दिये, अगली स्थी में हमन के डाउट को क्लियर कर देंगे प्यारे बच्छों आजी अभी दूसरी टॉपिक हमने लिखा था यूकुलिट भाचन एल्गोरिथम आप अगर इसका स्क्रीन साट लेना चाहते हो तो ले सकते हैं फिर हम रहे एल्गोरिथम की चर्चा कर लेते हैं चलिए थोड़ा सा इधर चर्चा करते हैं छोटी सी टॉपिक है एल्गोरिथम क्यों एल्गोरिथम समझते हैं एल्गोरिथम का मतलब होता है प्यारे बच्चों स्रिंखला क्या होता है स्रिंखला ध्यान से समझेगा हमने क्या बताया एल्गोरिथम का मतलब होता है स्रिंखला और स्रिंखला का पिर दूसरी बड़ी हो गई फिर तीसरी फिर यह पांच्वी यह चप्वी आई से यह स्रिंख्ला हो गई यह लायन हो कि क्या हो गई स्रिंख्ला की दिरे दिरे एक उसरे से क्या होती गई बढ़ती चली गई तो स्रिंख्ला स्रिंख्ला का मतलब क्रम एक क्रम से लगाना लगाना होगा और करम का मतलब क्या हो गया चरण बद यानि एल्गोरिथम का मतलब हो है तो चलिए अब हम लोग इसके चैप्टर को स्टार्ट करेंगे तो आपको एकुलिट भाजन प्रमेई का और एल्गोरिथम दोनों चीजे समझ में आ जाएंगी तो प्यारे बच्चों आप इसका स्क्रीन साट ले सकते हैं तब हम आगे इसको मूप करते हैं प्रश्णावली या एक्सरसाइज जो भी आप लिखना चाहते हैं 1.1 प्रश्णावली एक दस्मलों एक को हम लोग साल्व करेंगे NCRT कौन सा पैटर्न है NCRT ठिक प्रश्णावली एक दस्मलों एक का हम लोग आए साल्व करते हैं सबसे पहला सवाल है प्रश्णावली एक दस्मलों एक का पहला सवाल है निमलिकित संख्याओं का SCF ज्याद करने के लिए यूकलिट विभाचन एलगोरिथम का प्रयोग कीजिए तो प्यारे बद चो SCF का मतलब होता है हाइस्ट कॉमन फैक्टर जिसे हम लोग कहते हैं मौसप जिसे हम लोग क्या कहते हैं मौसप यूकलिट विभाचन प्रयोग करें के दी गई संख्याओं का क्या करना SCF ज्याद करना तो सबसे पहले पहला के उस्टरम लोग बनाते हैं यह प्यारे बच्चो यह है यूकलिट विभाजन प्रयोग करके उप्योग करके निमनी संख्याओं का SCF ज्याद किजे इसमें सबसे पहला स्वाल है 135 और 225 दूसरा स्वाल है 196 और 38220 तीसरा है आठ सो सरसथ और 255 यह है आए प्यारे बच्चो इन्हें सबका हम लोग क्या करते हैं SCF निकालते हैं क्या कर रहा है यूकलिट विभाजन प्रयोग करके निमनी संख्याओं का SCF ज्याद किजेंगे तो सबसे पहले हम लोग आप लोग दो ऐसे करेंगे एक तरफ करेंगे एक तरफ फेर करेंगे प्यारे बच्चो रफ वाले सवाल आपको नहीं दिखाना आप पेपर में क्यों आपको यहां यूकलिट वाजन अल्गोरिफ्व करके लगादा है तो प्यारे बच्चो मान लेते हैं माना दो बराबर कौन है दो सो पच्चीस मान लिए जरूरी नहीं ए बराबर 135 मानो ए इसको भी मान सकते थे बी इसको भी मान सकते अब बताई कवन बड़ा है यह बड़ा है कि यह बड़ा है तो आप देख पा रहे होंगे कि बी बड़ा है तो लिख देंगे बी बड़ा है एसे बी युक्लिड विभाजन प्रमीका क्या होगा वी इसे बड़ा होता है तब कि ये होता है और जब ए बडा हो जाता है तब के लिए कुछ और हो जाता है तो यहाँ इसको छोड़कर अब हम लोग चलते हैं रफली करते हैं प्यारे बच्चों एक बाद फिर से समझाते हैं दी गई संख्याओं में किसी भी एक संख्या को A माल लेंगे किसी भी एक संख्या को B माल लेंगे जो बड़ा रहेगा वो हम दिखा देंगे ठीक यहाँ तक बाते समझाई अब आप बताओ जो बड़ा रहता है उसमें भाग दिया जाता है तो आईए बड़ी संख्या क्या है इधर हम लोग रफ कर रहे हैं आपको समझाने के लिए आता कैसे है तो प्यारे बच्चो बड़ी संख्या कौन है दो सो पचीस कितना है दो सो पचीस फिर किस से भाग देंगे भाग किस से देंगे भाग देंगे एक सो पैंतिस किस से भाग देंगे एक सो पैंतिस तो प्यारे बच्चो कितनी बार जाएगा एक बार जायेगा, कितनी बार जायेगा, एक बार, 135, kep 135 लेके जाओगे, तो पांच में से 5 घटा होगे 0, यहां दो में से 3 घटेगा नहीं, यह एक इस़े लेगा एकांता बार्व में से तिन गटांगे नो यह भर चैंसिल हो गया तो यह पहला चरन कल गया यह स्टेफ हुआ प्यारे बत्चो एल्लगॉरिथम का मतलब होता कि चरन बध् यानि यहां पहला चरन चरन कपम हो गया तो चरन एक लिखेंगे हैं चरन एक चरण एक, चरण एक में बी, बी का मान कितना है प्यारे बच्चों, बी का मान यहां कितना है, दो सो पचीस है, तो इसी से लगाएंगे, बी के हस्तान पे कितना है, दो सो पचीस बराबर, ए, ए के हस्तान पे क्या है, देखी, ए के हस्तान पे है, एक सो पैतीस, कितना है, एक स प्लस आर, आर के स्थान पे कितना है, 90, कितना है, 90, ति ये पहला चरण complete हो गया, प्यारे बच्चों, फिर आगे क्या करते हैं, इस 90 को भाग देते हैं, ये 135 यहां पर आ जाएगा, 135, अब चलिए, 91 के 90, 90 बार गया, घटा है, 5 में से 0 घटा है, 5, और यहां 13 में से 9 घटा द गया, दूसरे चरण में आपने क्या पाया, दूसरे चरण में आप देखिए, ये आपका B है, ये आपका क्या है, B है, ये आपका क्या A है, जिसमें भाग देते हो, वो B होता है, जिससे भाग दिया जाता है, वो A होता है, B कितना है, 135 है, आप देखिए, अब ध्यान से स्थाHRI कोiben एक 135 तो 135 बराबर एक क्यास कानुप कौन है 90 एक क्यास थांब कौन है 90 और गुड़े क्यू क्यू क्यास क्यास करने एक है और आर के स्थान पे कौन है पैंतालीस है ये बाते क्लियर हुई प्यारे बच्चो चरण दो की आगे चलते हैं फिर अब हम लोग किस से डिवाइड करेंगे इसी पैंतालीस से इस नब्बे को भाग देंगे तो पैंतालीस दूनी नब्बे जब पूर रूप से कट गए अब आगे हम लोग यहां भाग नहीं देंगे प्यारे बच्चो तो अब बताएए यहां बी कौन है नब्बे है बी कौन है नब्बे है एक कौन है पैंतालीस है और क्यों कौन है दो है तो आएए प्यारे बच्चो ध्यान से समझेगा चरण तीन चरण तीन चरण तीन में क कौन है पैंटालिस कि एंटू क्यू को वन है दो है प्लस आ आर क्या घ्ट गया है कुछ और क्या हो गया स Lud यहां तो प्यारे बच्छों जब सेसफल आपका जीरो आ जाए तब समझेगा कि आप दी गई संख्याओं को जो महसा पर निकाल रहा हूँ वो पूर्ण रूप से क्या हो गया समाप्त हो गया है यानि अब यहां आके हम अपने इस चनर को इस निखला को इस क्रम को यहां पर आके समाप्त कर देंगे जब तक सेजफल जीरो नहीं आएगा तब तक दी गई संख्याओं का स्था आप निकाल नहीं सकते प्यारे बच्च वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो दोनों को काट सकता है यह सियफ का मतलग क्या होता है बड़ी संख्या तो बड़ी से बड़ी दोनों में बड़ी से बड़ी वो कामन संख्या 45 है जो दोनों को पूर्ण रूप से क्या कर सकता है विभाजित कर सकता है तो लिखेंगे अ कि इस उसका है एक सो फैंटीस दौशू पचीश बराबर कितना है 45 यही आपका क्या है एच्छी तो प्यारे बैच्चो इस प्रिकार से आपका जो पहला सवाल है वह कंप्लीट हो यह आपको रफली दिखाना है यह आपको यहां इसके साथ नहीं दिखाना आपका सवाल यह है कि वल यूकलिट भाजन प्रमीरिका का प्रयोग करके आपको लगाना है प्यारे बच्चो तो जरूर आपको यह सवाल समझ में आया होगा अगर कहीं दिखते होंगी तो कमेंट ब 220 है A बराबर क्या माल लेते हैं 196 और B बराबर क्या माल ले 38 220 बड़ा कौन है प्यारे बच्चो आप देख सकते होंगे बड़ा है तो क्या है B बड़ा है जब लिखेंगे ऐसे लिखेंगे जब B बड़ा हो A से तब यूकलिड बिभाजन एल्गोरिथम तब यूकलिड बिभाजन एल्गोरिथम एल्गोरिथम से यूकलिड बिभाजन प्रमेहिका पहले प्रमेहिका लिखते हैं यूकलिड बिभाजन प्रमेहिका तब युकुलिट भाजन प्रमी क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो बी बराबर एक्यू प्लस आर फार्मूला लगा दिये अब आईए अलगोरिथम लगाते हैं अब हम लोग आगे की तरफ पड़ते हैं तो प्यारे बच्चो अभी हमने कहा था हर एक सवाल को रफली देखे कि रफ कैसे के किया जब आता कहां में चरण एक लिखे हैं अब प्यारब किस से देंगे प्यारी बच्चो भाग केंगे चौटे वाले से एक सो चानवे से, कितनी बार से, एक सो चानवे से, जब आप दो बार बार ले जाने से से पieuकशानवे से ज्यादा आजाएगा प्यारे ब Issetzen प्यारे बिद्थ Anुब ह एक सफे सिन गटा नोगा नोगे आधड़ प्यारे बिद्थ्यान से च्छाıllगा कर दोऔर बीध गटा दोगे souvent Church odd अब आप क्या करेंगे अब आप क्या करेंगे प्यारे बच्चो आगे देखे एक संख्या और बच्ची है ये वाली दो संख्या उटा लेंगे भाग देने तो आप लोगों कहता ही होगा भाग तो देने आता होगा प्यारे बच्चो तो चलिए अब भाग देते हैं अब कितनी बार लेके जाएंगे नौ एक के नौ नौ पांच नौ आठ सत्रह यानि नौ बार ले जा सकते हैं आप देखिए सत्रह सो चौसट आया जो कि इस से ज़्यादा नहीं है प्यारे बच्छो तो नौ बार आप ले जाएंगे कितनी बार ले जाएंगे नौ बार चलिए नौ बार तो नौ बार लेकी गए तो नौ चके चववन नौ नौ इक्यासी पांच छियासी फिर नौ एक के नौ और नौ पांच नौ और आठ सत्रह तो यह माइनस कर दिये घटा है तो बारह मेंसे चार घटा है आठ यहां बचा पांच पांच मेंसे चार घटे का नहीं पंद पहले ही बड़ा भाग था तो आपका पहले ही चरण में ही भाग दिया है आईए लिखते हैं तो चरण एक में क्या लिखेंगे सबसे पहले बी बी कौन है 38220 है बी कौन है प्लस आर आर क्या है जीरो है तो प्यारे बच्चो आप देखिए पहले ही चरण में आपने जीरो पा गये हैं सेस्फल आपका पहले ही चरण में जीरो आ चुका है इसलिए SCF आपका क्या होगा इन दोनों संख्याओं में से कौन बड़ी संख्या है 196 इन दोनों में सबसे बड़ी संख्या 196 है तो दी गई संख्याओं का SCF कौन हो जाएगा 196 हो जाएगा तो लिखेंगे SCF HCF कौन 190 और 38220 का जो SCF होगा वो कितना आएगा 196 ही आएगे तो प्यारे बच्चो इस प्रिकार आपका ये दूसरा सवाल भी कंप्लीट हो जाते हैं दियर स्टुडेंट कुछ नहीं करना रहता केवल आप बड़ी संख्या पहचानो सबसे बड़ी कौन है और सबसे छोटी क्या चोटी में से बड़ी में भाग देते चले जाओ तब तक भाग देंगे जब तक सेस्पल 0 ना आ जाए और सेस्पल 0 आ जाएगा जिस चरण में स सबसे बड़ी संख्या कौन है तो सबसे बड़ी संख्या आपका यह है तो यह आपका स्ट हो जाता है पहले बच्चो अब आप इसको बताईए हम इनको क्या माल लेते हैं इनको बी मानते हैं जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसे हम बी मानते हैं बी बराबर कितना हो गया 800 सरसट कितना है 800 सरसट एक इनको मानते हैं छोटे वाले संख्या को 255 तो यहां देख रहे हैं कि B बड़ा है A से यदि B जो होता है वो बड़ा होता है A से तब जो यूकलिट भाजन प्रमेई क्या होता है तब यूकलिट भाजन प्रमेई क्या हो जाएगा B बराबर A Q प्लस R तो प्यारे बच्चों यह आपका यूकलिट भाजन प्रमेई क्या हो गया B बराबर A Q प्लस R हो गया अब हम यहां करते हैं अब हम लोग चरण से लगाना स्टार्ट करते हैं तो प्रथम चरण क्या लिखते हैं प्रथम चरण तो प्यारे बच्चों प्रथम चरण में क्या लिखेंगे ध्यान से समझेगा B अब हम लोग इसको थोड़ा सा रफली कर लेते हैं रफ में क्या करत एकुनि रैना एकुपा जना कितना तो लगवक्त आप कितनी वार लेक्या जाएंगे आप इनको तीन बाल लेके जाएगे जैसे चारवा लेके जाओंगे ज्यादा होजाएगा तीन बाल लेके जाएंगे तो चल्ठत हो जा गयी तो तेन पंद्रह यशटकनुplings एक सोला अभी सेजफ़ल जीरो नहीं आया है तो हम लोग इसको और आगे की तरफ बढ़ाएंगे तो सबसे पहले पहला चरण लिख लेते हैं पहला चरण क्या है बी कौन है प्यारे बच्चो बी कौन है आठसो सरसट यहां बी ब्राबर कौन है आठसो सरसट एकौन है 255 है कौन है 255 into Q Q कितना है 3 कितना है 3 कितना है 3 कितना है 9 102 अब आते हैं दूसरे चरन में दूसरा चरन क्या है अब दूसरा चरन अब 102 दो को हम लोग किससे भाग देंगे, 255 को, तो ये कितनी बार जाएगा, ये एक ही बार जाएगा, नहीं, दो बार जा सकता, अब दो बार लेक जाएगा, तो दो दुनी, 4, 2 0 में 0, 2 1 के 2, तब पांच मेंसे 4 घटा है, एक पाँच में से 0 घटाओगे 51 आजाएंगे तेहां दूसरा चरण आपका खतम हो गया तो दूसरे चरण में भी सेसफल 0 नहीं आया है यानि अभी हमको ये सिंकला आगे की तरफ बढ़ानी है आगे की तरफ चलना है तो आएए दूसरा चरण में क्या पाएं बी कोई कितना है 255 तो बी कितना है 255 बराबर एक क्यू एक कितना है एक सो दो है क्यू कितना है दो है तो एक कितना है एक सो दो और क्यू कितना है दो और आर कितना है 51 है कितना है 51 अब आएए तीसरे चरण में कौन से चरण में तीसर आईए देखते हैं क्या तीसरे चरण में सेसफल आपका जीरो होता है यह 51 हो गए अब क्या करेंगे 102 में भाग दे देंगे यह इस बार यहां आ गया तो दो बाले के जाएंगे दो 1 के 2, 2, 5, 10 आप दिखिए अब तीसरे चरण में आपको जो सेसफल है वो क्या मिल गया है जीरो मिल गया तीसरे चरण में आपको सेसफल हो जाहन मिल चुका है यानि हमारा सिंक्ला यहां समाप स्माफ हो चुका क्योंकि सेस्फ़ल zero मिल गया तो हम यह स्तियद पाच चुकी है ताइए तीसरे चरण में लिखते हैं तीसरे चरण में बी कौन है बी आपका यहाँ 102 है कौन है 102 है बराबर एक कौन है 501 है कौन है 51 और इंटू आपका क्यों कौन है दो है और जो सेश फल हो क्या है जीरो है जब सेश फल जीरो आएगा तभी आपका ये सिंकला समावत होती है वहाँ जाके तभी आप एल्गूरिट्फम लगाना बंद करोगे अब आप देख सकते हैं कि तीसरे चरण में जिस चरण में सेश फल जीरो आया है प्रकार दोस्तों आपका ये जो पहले का तीसरा सवाल जो था पहले का तीसरा सवाल वह भी कमपलीट हो जाता है तो प्यारे बच्चों इसी सवाल के साथ आज की क्लास्स हम लोग यहां समाब्त कर लेते हैं प्यारे बच्चों और आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक किजेगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ज भारत